नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की जनवरी 10 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज सिर्फ हम एक ही इशू को देखने वाले हैं, वो ये कि उत्तराखंड के जोशीमठ में जो ज़मीन है उसका सबसाइड कर जाना, उसका सिंक कर जाना और उसकी वजह से वहाँ पर जो भी मकानों का जो भी डेवलपमेंटल कंस्ट्रक्शन हो रखा था उनमें क्रैक आ जाना, जिसकी वजह से लोगों में अफरा तफरी मची और तब जाकर के प्रशासन ने अटेंशन पे की। तो कुल मिलाकर के कंस्ट्रक्शन या डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ को लेकर के जो लापरवाहियाँ बरती जाती हैं उसका नुकसान कौन भुगत रहा है, वहाँ के रेजिडेंट्स। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं जोशीमठ की लोकेशन और प्लस में जो गंगा रिवर का नेटवर्क है उसको, फिर उसके बाद में आर्टिकल को समझते हैं। यह आपके सामने रिवर गंगा का नेटवर्क है, ठीक है जी। यहाँ से बद्रीनाथ से ओरिजिनेट हो रही है अलकनंदा, धौली गंगा इधर से आ रही है और ये दोनों मिलकर के और विष्णु प्रयाग में ज्वाइन कर रही है, मर्ज हो रही है अलकनंदा और धौली गंगा। फिर अगेन ये अलकनंदा के नाम से ही आगे कंटिन्यू कर रही है, ठीक है। फिर आगे आता है नंद प्रयाग। नंद प्रयाग में इस अलकनंदा में एक और रिवर आके गिर जाती है, that is Nandakini, okay. फिर उसके बाद में नेक्स्ट आता है कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग में एक और गंगा रिवर आती है जिसका नाम है पिंडर गंगा, ओके। तो कुल मिलाकर के ये अलकनंदा ही कंटिन्यू कर रही है। फिर आता है रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में अलकनंदा में आके गिर जाती है मंदाकिनी, जो कि केदारनाथ से ओरिजिनेट होती है। और फिर उसके बाद में देवप्रयाग में पहुंचती है अलकनंदा, और वहां आकर के गंगोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेटेड भागीरथी आकर के मर्ज हो जाती है। तब नाम पड़ जाता है यहाँ से अलकनंदा और भागीरथी के मिलने के बाद में गंगा। तो कुल मिलाकर के गंगा का ये एक इम्पॉर्टेंट नेटवर्क है। अभी जो हम बात कर रहे हैं जोशीमठ की, वो विष्णुप्रयाग इस रीजन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि धौली गंगा के पास में ही लोकेटेड है और इसी धौली गंगा के ऊपर कुछ प्रोजेक्ट्स हैं और ये अलकनंदा रिवर भी है, ये भी डाउन कटिंग कर रही है, मतलब इधर अलकनंदा के पानी की फ्लो की वजह से इधर भी इरोजन कंटिन्यू है और इधर धौली गंगा से तपोवन की तरफ एक बड़ा हाइडल प्रोजेक्ट बनाया गया है, तो उसकी वजह से भी सिस्मिक एक्टिविटीज़ को एक तरीके से बुलावा दिया गया है। तो कुल मिलाकर के जोशीमठ में रहने वाले लोगों को हो रही है परेशानी, ठीक है जी। तो ये नेटवर्क समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। इसके आगे देखें, बाकी इस मैप को भी आप अच्छे से देख सकते हो। ये बद्रीनाथ है, इधर केदारनाथ, ये उत्तराखंड का मैप चल रहा है, ठीक है। और ये देख सकते हो वैली ऑफ फ्लावर भी यहीं पे जोशीमठ के पास में लोकेटेड है, विष्णुप्रयाग जोशीमठ, ओके। ये है मोटा मोटा। और ये डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? डिस्ट्रिक्ट है चमोली, ठीक है। चलो अब देखते हैं जो हमारी मेन मेन डिटेल्स हैं उनको न्यूज़पेपर्स हैं।
द सिंकिंग लैंड, देखो अभी जोशीमठ में एक ये चीज़ क्लियर हुई है कि वहाँ पर हिमालयन जो माउंटेनस इकोसिस्टम है उसकी जो वीकनेसेस हैं, उसकी जो फ्रेजाइलिटी है, उसको इग्नोर करके वहाँ पर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ कंटिन्यू रही और उसका नुकसान ये रहा कि वहाँ पर 600 से ज़्यादा घरों में जो है दरारें आ गई और 600 से ज़्यादा घरों में लगभग 3000 के लगभग, अगर 5 मेंबर भी एक घर में माने तो लगभग 3000 के लगभग लोग हैं, उनकी ज़िंदगियाँ बिल्कुल ख़तरे में हैं, क्योंकि नीचे की जो ज़मीन है ना वो बहुत ज़्यादा वीक है। वो बेसिकली एक तरीके से मोराइंस हैं। मोराइंस क्या होते हैं? जो ग्लेशियर, ग्लेशियर्स होते हैं ना, ग्लेशियर्स, उनके साथ में जो डेब्रिस, जो भी मलबा मूव करता है और वो जाकर के जब कहीं पर डिपॉजिट हो जाता है तो वो डिपॉजिटेड मटेरियल जो एक तरीके की स्ट्रक्चर क्रिएट करता है वो मोराइन हो जाता है और ये एक तरीके की अनकंसॉलिडेटेड रॉक्स के बेसिस पे बना हुआ रहता है। तो कुल मिलाकर के ग्लेशियल डेब्रिस के अक्यूमुलेशन की वजह से वो ज़मीन तैयार हुई जोशीमठ वाली, और उसी पर आपने कंस्ट्रक्शन करवा दिया। भाई सीधी सी बात है, ज़मीन कच्ची है और उसके नीचे का जो अगर पूरा प्लेट टेक्टोनिक सिस्टम को हम समझें तो वहाँ पर आप देख सकते हो कि यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट कॉलिजन कर रही है लगातार, सिस्मिकली एक्टिव रीजन है, और उसके ऊपर एकदम फ्रेजाइल रॉक से बना हुआ सिस्टम है और वहाँ पर आपने बना दिए मकान। तो भाई सिस्मिक एक्टिविटीज़ तो ट्रेमर क्रिएट करेंगे और उन वाइब्रेशंस की वजह से अनकंसॉलिडेटेड रॉक्स हैं वो बिखरेंगी, वो बिखरेंगी तो कंस्ट्रक्शन कैसे टिक सकता है। तो हाल हो गया ये, ठीक है जी। तो ऐसे में देखो ये कोई पहली बार नहीं है, पहले भी नाइनटीन सेवेंटीज़ के टाइम पे कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी, ठीक है, कमेटी, अ, नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम पे, मतलब 5 दशक पहले ही बोल दिया है ना, तो 1970 का टाइम है। गढ़वाल कमिश्नर थे उस टाइम पे, अ, महेश चंद्र मिश्रा, उनकी लीडरशिप में, और उस कमेटी ने हाईलाइट कर दिया था, बोला इस एरिया में कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि ये सारा का सारा एरिया जो है उसका बेस जो ज़मीन है वो मोराइंस है, अनकंसॉलिडेटेड सेडिमेंट्री रॉक्स ये कह सकते हैं मोटा मोटा। तो बोले ये कोई सॉलिड चीज़ नहीं है जिस पे टिक सके, पर वही चीज़ है कि बैक टू बैक स्टडीज़ ने इतने कंसर्न्स रेज किए, उसके बावजूद भी जो प्रशासन है उसने तो ध्यान दिया नहीं, केवल शॉर्ट टर्म प्रॉफिट का ध्यान में रख करके डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू रहने दिया। आज अगर हम उत्तराखंड की बात करें, अभी मैंने गंगा का नेटवर्क आपको समझाया, राइट, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है टूरिज्म का, लोग आते जाते रहते हैं ना, और ज़्यादा टूरिज्म कैसा रहता है, एक तरीके से भक्ति वाला, डिवोटीज़ वाला, है ना, कि भक्तगण जा रहे हैं केदारनाथ, बद्रीनाथ, ठीक है, तो वहाँ। और इसके अलावा बद्रीनाथ और हेमकुंड साहिब ये भी वहाँ पे पास में ही लोकेटेड है जोशीमठ के। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो ये इस एरिया पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है टूरिज़्म का। और टूरिज़्म को देखते हुए ही लोग पैसा कमाने के चक्कर में वहाँ पर कहीं कोई रिजॉर्ट खोल रहा है, कोई होटल खोल रहा है, कई बिल्डिंगें बन रही हैं रेजिडेंट्स के लिए, रेजिडेंट्स भी वहाँ पे सेटल होने लग गए। तो ऐसे में वहाँ पे वहाँ की कैपेसिटी जो है उस ज़मीन की कि कितनी पॉपुलेशन को वो हैंडल कर सकती है, उससे ज़्यादा पॉपुलेशन वहाँ जाके सेटल हो गई, ठीक है। तो कुल मिलाकर के प्रॉब्लम क्या आई कि जो वहाँ की सिस्मिक सेंसिटिविटी है, वहाँ पर जो ग्लेशियल डिपॉजिट्स हैं, उनकी एक रियलिटी को, ज्योग्राफिकल रियलिटी को इग्नोर करते हुए डेवलपमेंट होता रहा। इसी वजह से ये आज का दिन देखने को मिल गया और ये चीज़ मिश्रा कमेटी ने भी हाईलाइट कर दी थी। इसके अलावा एक पॉइंट और बताया जा रहा है कि वहाँ पर एनटीपीसी के द्वारा national thermal power corporation Tapovan Vishnugad hydro power project है वो चल रहा है, ठीक है, जिसमें जो जोशीमठ का जो लोकेशन है ना, उसके नीचे जिस पहाड़ पर जोशीमठ लोकेटेड है उस पहाड़ के नीचे, पहाड़ में ही नीचे से एक टनल बनाई गई है और उस टनल के थ्रू पानी ले जाया जा रहा है और वहाँ पर फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन की बात की जा रही है, राइट। तो कुल मिलाकर के अब आप देखो कि एक तो सिस्मिकली वैसे ही हाईली सेंसिटिव रीजन है उत्तराखंड, और दूसरी अगर बात करें तो वहाँ पर नीचे से अगर टनल आपने बनाई है तो टनल की वजह से भी वाइब्रेशंस तो क्रिएट हुए हैं, तो उसकी वजह से भी वहाँ का ऊपर का जो पूरा सिस्टम है उसमें क्रैक्स आ गए और उसका असर आज देखने को मिल रहा है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो ये hydel power project national thermal NTPC का तपोवन विष्णुगाड़, तो ये भी बोला बहुत ज़्यादा नुकसान वाली चीज़ है, ठीक है। और यहाँ की जो कॉम्प्लेक्स हाइड्रोलॉजी है उसको डिस्टर्ब भी किया है तपोवन इस इस तपोवन प्रोजेक्ट ने, ठीक है जी। अब आप देखो कि एक तरफ तो अलकनंदा रिवर फ्लो हो रही है, हमने अभी देखा विष्णुप्रयाग या फिर जोशीमठ की हम बात करें। दूसरी अगर बात करें तो एक तरफ से धौली गंगा आ रही है और आप में आपने अलकनंदा के इकोलॉजिकल एक्टिविटीज़ को आपने इग्नोर किया क्योंकि अलकनंदा तो लगातार इरोजन कर रही है भाई, स्टीप माउंटेनस कोर्स है, यंग स्टेज पे फ्लो हो रही है रिवर वहाँ पे, तो डेफिनेटली डाउन कटिंग चल रही है, ठीक है। और दूसरी तरफ अगर देखें तो धौली गंगा से या फिर आप पानी निकाल करके दूसरी जगह ले जा रहे हो तो इसका मतलब आप डिहाइड्रेट कर रहे हो, डी वाटरिंग कर रहे हो उस रीजन की, तो इसका मतलब वहाँ की इकोलॉजी को वैसे डिस्टर्ब कर रहे हो। तो ये चीज़ें बोलो बहुत नुकसान वाली साबित हो रही हैं। और ये चीज़ 2012 में हाईलाइट भी हुई थी। पिछले साल अगस्त की बात है जब एक्सपर्ट्स की एक टीम बनाई गई जिसमें IIT Roorkee, Roorkee, geological survey of India, Wadia institute of Himalayan geology Dehradun, इसके अलावा central building research institute Roorkee, Uttarakhand disaster management authority, इन सब ने मिलकर के एक्सपर्ट्स ने यहाँ की जो रिस्क थी, ट्रबल्स थी, उनको हाईलाइट किया कि बोले जोशीमठ में जो क्रैक्स हैं वो बहुत हद तक और दे और बाकी डिस्ट्रिक्ट्स बाकी एरियाज़ में भी देखने को मिल सकते हैं। अब जोशीमठ तो चमोली में है, चमोली के बाकी और एरियाज में भी देखने को मिल रहे हैं इस तरीके के। अब सवाल ये आता है कि ब्लेम गेम शुरू हो चुका है। ब्लेम गेम में ये कहा जाता है कि अनसाइंटिफिक मैनर में जो टूरिज्म एक्टिविटीज़ हो रही हैं उसकी वजह से ये प्रॉब्लम बढ़ती चली जा रही है। पर्टिकुलरली बात की जाए तो रिजॉर्ट्स और ये कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ ज़्यादा हो रही है, ठीक है। और अलकनंदा रिवर का मैंने आपको बता ही दिया सारा कि इसका भी एक इरोजन का फैक्टर लगातार बना हुआ है। तो वैसे देखा जाए तो जब ये हाईलाइट हुई बात, तो ये ब्लेम गेम में क्या है कि कोई तो एनटीपीसी को ब्लेम कर रहा है। अब सबसे बड़ा जो ब्लेम गेम है वो आना चाहिए किस पे, वहाँ के कॉरपोरेशन पे जिसने डेवलपमेंट किया है उस पर्टिकुलर रीजन का, म्यूनसिपैलिटी का, राइट। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है या म्यूनसिपैलिटी है जो भी है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि भाई इस तरीके से इकोलॉजिकली फ्रेजाइल रीजन में अगर इतना डेवलपमेंट हो रहा था तो आपको रोकना था, ठीक है। अब बात आएगी क्यों, पॉपुलेशन प्रेशर, पॉपुलेशन प्रेशर को उस तरीके से मैनेज करना ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बना चुकी हैं इस परिस्थिति को। वैसे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स ने अपनी तरफ से एफर्ट्स पूरे करना शुरू कर दिया है, प्रायोरिटी पे रख लिया है इस मुद्दे को। सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के जो साइंटिस्ट्स हैं उनको कहा है, national disaster management authority, geological survey of India, national institute of hydrology, कि भैया एक risk sensitive urban development plan तैयार करो। मतलब कि जहाँ जहाँ पर भी देखो, सबसे पहली चीज़ क्या होती है, ज्योग्राफी इसीलिए पढ़नी ज़रूरी है। बीइंग एन आप फ्यूचर के एडमिनिस्ट्रेटर बनना चाह रहे हो तो आपको ज्योग्राफी इसीलिए पढ़नी ज़रूरी होती है कि भैया कहाँ पर क्या काम हो रहा है उसके पहले ये तो पता पड़ जाए कि वहाँ की रियलिटी क्या है, ज़मीनी हकीकत क्या है। और वो ज़मीनी हकीकत का मतलब यहाँ पे केवल ग्राउंड रियलिटी की बात नहीं कर रहे हैं हम किसी कॉन्सेप्ट में, हम बात कर रहे हैं ज़मीन कैसी है, तब जाकर के वहाँ पर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ आप आगे बढ़ा बढ़ाओ। तो ऐसे में risk sensitive urban development plan के लिए ये अपनी तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से शुरुआत कर दी गई है। बट बात यही है कि जो पहले की स्टडीज़ आई हुई हैं, जैसे मिश्रा कमेटी ने अपनी तरफ से बातें बोली और भी स्टडीज़ आई हुई हैं, तो इनको क्यों इग्नोर कर रहे हो? अब दोबारा एक और कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करके इसकी बातों को इग्नोर मत कर देना, कुल मिला के बात ही आ रही है, ठीक है। तो ये था मुद्दा।
नेक्स्ट आर्टिकल है the warning from Joshimath. ठीक है, चीज़ वही है, कंटिन्यू अनूप नौटियाल जी के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। जोशीमठ जो कि हिमालयन रीजन में लोकेटेड है, चमोली डिस्ट्रिक्ट में, लगभग 6000 फीट की हाइट पे ये लोकेटेड है। ठीक है, उत्तराखंड में, उत्तराखंड की हिस्ट्री में ये सेकंड मेजर टर्निंग पॉइंट साबित होने वाला है। फर्स्ट तो 2013 में जो केदारनाथ में फ्लड्स आई थी मंदाकिनी रिवर में, वो तो है ही। इसके अलावा अब उत्तराखंड में ये सेकंड पॉइंट बन गया है जब हज़ारों लोगों की ज़िंदगी दाव पे लगने वाली है और लगी हुई है। ये चीज़ मैंने आपको बता दी किस तरीके से वहाँ पर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हो रही है, जबकि वहाँ की ज्योग्राफिकल एंड कहते हैं ना कि जियोलॉजिकल रियलिटी क्या है उस रीजन की, वो हम पढ़ते ही हैं भाई। ठीक है, आपने पढ़ी होगी डेफिनेटली ज्योग्राफी, या तो जीसी जीसी लियोंग में तो इतना डिटेल में नहीं दिया हुआ है, पर आप ये देखो, आप एन सी ई आर टी की बुक, उसमें एकदम क्लियर दिया हुआ है। मिश्रा कमेटी ने पहले ही बोल दिया था। अलकनंदा रिवर क्या कर रही है वो चीज़ हमने देख ही ली ऑलरेडी। ठीक है, ऋषि गंगा, धौली गंगा, इनका भी कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया। चलिए, ऋषि गंगा और नाम आ गया एक और ट्रिब्यूटरी गंगा की छोटी। ठीक है, थोड़ा ध्यान रख लेना भाई। ठीक है, जो नेटवर्क दिखाया था उसमें से क्वेश्चन बन सकता है आपकी बार प्रीलिम्स में, जिस तरीके की सिचुएशन अभी बन रही है। ठीक है, सिस्मिक सिस्मिकली सेंसिटिव रीजन है, पर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन लगातार हो रहा है। सेंसिटिव सेंसिटिविटी जो होनी चाहिए कंस्ट्रक्शन से पहले, उसको शॉर्ट टर्म प्रॉफिट को ध्यान में रखते हुए इग्नोर कर दिया गया। तो आज वहाँ पर लोगों ने जो सपनों के घर बनाए थे उनमें दरारें पड़ रही हैं। एनटीपीसी का जो Tapovan Vishnugad hydro power project है उसकी बात हम ऑलरेडी कर ही चुके हैं, जिसमें धौली गंगा रिवर से एक टनल बनाई गई है और उससे पानी निकाला जा रहा है। तो वो भी जोशीमठ जहाँ पर लोकेटेड है उस पहाड़ के नीचे से निकाली जा रही है, तो वो भी रिस्की मामला है। ठीक है, इसके अलावा एक ये बात भी आ रही है कि हेलांग बाईपास जो है उत्तराखंड में ही हेलांग बाईपास है, वहाँ पर ऑल वेदर रोड कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है। इसका मतलब रोड कंस्ट्रक्शन के लिए भी वहाँ पर माउंटेन्स की कटिंग वटिंग की गई होगी, तो उसका भी बोला इकोलॉजी पे पूरा असर है। ठीक है, तो एक ये पॉइंट और आ गया नया। अब देखो क्या किया है, एनटीपीसी का जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है उसको एक बार रोक दिया गया है। टेक्निकल रिसोर्सेज हमने देखे अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के साइंटिस्ट को बुलाया गया है कि भाई आप अपनी तरफ से हमें एडवाइस दो कि कैसे हम इकोलॉजिकली सेंसिटिव रीजन या फिर जो रिस्क प्रोन रीजन्स हैं वहाँ पर कैसे डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू कर सकते हैं, एक प्लान बनाओ। इसके अलावा चार हज़ार के लोगों लगभग लोगों के लिए रहने की सेपरेट व्यवस्था कराई जा रही है जिससे कि उनकी जान को बचाया जा सके। तो सवाल ये कि जोशीमठ ही नहीं है भैया, जोशीमठ के अलावा आप दारचूला, मुंशियारी, ये पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, कर्णप्रयाग देख लो चमोली डिस्ट्रिक्ट में ही है, भटवारी उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में है। ये दूसरे रीजन्स भी हैं जहाँ पर लोगों के घरों में दरारें पड़ रही हैं।
क्योंकि हिमालयन रीजन हम जानते हैं बहुत ही ज़्यादा फ्रेजाइल इकोसिस्टम है और सिस्मिकली एक्टिव रीजन है, तो वहाँ पर तो ये नॉर्मल बात है। तो कुल मिलाकर के बात ये है कि ये जो जोशीमठ के लोगों का जो मिसफॉर्च्यून है, दुर्भाग्य है, इससे अगर कुछ सीखा नहीं गया तो नुकसान बहुत बड़े हो सकते हैं। ठीक है, तो यही बात है भैया, सीखो आगे बढ़ो। इसके अलावा देखो इस पर्टिकुलर न्यूज़पेपर की अगर बात करें तो एक आर्टिकल ये है आपके लिए, secure cyber space for children, ठीक है। और एक आर्टिकल और है, यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं, time to invest in India, ये दो आर्टिकल्स हैं। और एक आर्टिकल है editorial पेज पे। ये जो आर्टिकल्स आ रहे हैं ना कि जो अभी इंडिया को विश्व गुरु बनाने के लिए यूजीसी ने नई गाइडलाइंस इशू की है, क्या कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो आकर के अपने कैंपसेस ओपन करें, तो उसका क्रिटिसिज्म आ रहा है बैक टू बैक। तो ये एक आर्टिकल आपके लिए एक और है। अब मैं क्या करूँगा कि पूरा न्यूज़पेपर तो शेयर नहीं कर पाऊँगा, बाकी अगर आपको रिक्वायर्ड हो, ठीक है, कि हाँ सर हमें केवल editorial Idea पेज का वो शेयर कर दो, तो आप मुझे टेलीग्राम पे seven three five seven six double zero eight five four पे हेलो भेज दो, जिससे मैं editorial पेज का जो पॉइंट है वो आपको शेयर कर दूंगा, आप देख लेना। आज आज के लिए करूँगा मैं, ठीक है। तो जिसको ज़रूरत हो ये टेलीग्राम नंबर मैंने बता दिए हैं, इस पर आप भेज देना, ठीक है। और आपके पास ऑलरेडी न्यूज़पेपर है तो ये जो मैंने आर्टिकल्स हाईलाइट किए इनको आप ज़रूर देख लेना, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही हम डिस्कस कर पा रहे हैं। Thank you very much.